हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है आपके अपने YouTube channel readable study point में। और मैं हूं राजिद और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं Bihar board 12th class 100 marks Hindi का पदखंड का उषा चैप्टर जो शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा लिखा गया है, उसी का very very important objective question जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया है तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर ले ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ओके, तो समय बर्बाद न करते हुए चलते हैं Objective Question पर। तो देख लीजिए, पहला Objective Question है, उषा शीर्षक कविता के कवि है। उषा शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो उषा शीर्षक कविता के कवि शमशेर बहादुर सिंह है। तो इसका answer बी करेक्ट हो जाएगा, शमशेर बहादुर सिंह। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दो नंबर बोल रहा है कि शमशेर बहादुर सिंह के पिताजी का नाम था, यानी जो शमशेर बहादुर सिंह है उनके पिताजी का नाम क्या था? तो उनके पिताजी का नाम था तारीफ सिंह। ओके, क्या था? तारीफ सिंह। तो इसका answer ए करेक्ट हो जाएगा, तारीफ सिंह। चलिए तीन नंबर प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, हिंदी साहित्य में कवियों के कवि किसे कहा जाता है? हिंदी साहित्य में कवियों के कवि शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है। ओके, किन्हें कहा जाता है? तो शमशेर बहादुर सिंह को। तो इसका answer बी करेक्ट हो जाएगा, शमशेर बहादुर सिंह। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चार नंबर प्रश्न बोल रहा है कि उषा का जादू कब टूटता है? उषा का जादू कब टूटता है? तो उषा का जादू सूर्योदय होने पर टूट जाता है। ओके, सूर्योदय होने पर यानी मैंने अपने भावार्थ वाले वीडियो में बताया है कि जैसे ही सुबह होती है तो जो उषा होता है प्रातःकालीन और जो रात और दिन होने का बीच का जो समय होता है वो सुबह होते ही वो पूरा दृश्य खत्म हो जाता है। तो उसी को कहते हैं उषा का जादू टूटना। तो इसका answer ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, सूर्योदय होने पर उषा का जादू टूट जाता है। और उषा किसे कहते हैं ये सब बात मैंने अपने भावार्थ वाले वीडियो में बता दिया है। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहां से देख लीजिए, या मेरे यूट्यूब चैनल पर क्लास हिंदी क्लास ट्वेल्थ के नाम से एक प्लेलिस्ट है, उसमें जाइए और वहां से सारे वीडियो हिंदी का आप देख सकते हैं एकदम। और किसी, किसी भी चीज़ का पीडीएफ चाहिए तो मेरे telegram चैनल से जुड़ जाइए, READABLE STUDY POINT के नाम से मेरा चैनल है, वहाँ पर आपको एकदम फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, एकदम मुफ्त में, कोई इसका फ़ी नहीं लिया जाएगा। ओके, या कोई चार्ज आपको नहीं देना पड़ेगा। ओके, तो पांच नंबर प्रश्न है, शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का नाम क्या है? शमशेर बहादुर सिंह के पत्नी का नाम है धर्म देवी। क्या नाम है? धर्म देवी। और आप लोग का आज का एक प्रश्न है कि शमशेर बहादुर सिंह का शादी धर्म देवी से कब हुआ था और फिर धर्म देवी का मृत्यु कितने वर्ष बाद हो गया था, यानी कितने ईस्वी में इनका मृत्यु हो गया था। ओके, तो फिलहाल के लिए आपका answer ए करेक्ट है और ये दो गो क्वेश्चन जो मैंने पूछा है उसका answer आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। ओके, चलिए आगे देखते हैं। छः नंबर प्रश्न है, शमशेर बहादुर सिंह ने निम्नलिखित में से किस स्थान से बीए किया? यानी जो शमशेर बहादुर सिंह है उन्होंने निम्नलिखित में से किस स्थान से बीए किया? तो उन्होंने इलाहाबाद से बीए किया। ओके, तो इसका answer ए करेक्ट हो जाएगा, इलाहाबाद। ओके, करेक्ट हो जाएगा। चलिए सात नंबर प्रश्न देख लेते हैं। सात नंबर प्रश्न है, उषा कविता में प्राप्त काल को किसके समान बताया गया है? उषा जो कविता आप में, आपके चैप्टर में, चैप्टर का नाम जो उषा है उसमें प्राप्त काल को क्या कहा गया? ओके, तो प्राप्त काल को नीले शंख के समान कहा गया है। ओके, नीले शंख के समान कहा गया है, तो इसका भी answer ए करेक्ट हो जाएगा, नीला शंख। ओके, चलिए अगर आप इस कविता को नहीं पढ़े तो अभी ही मेरे चैनल पर जाइए और वहां से पढ़ लीजिए, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से भी इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ सकते हो। ओके, चलिए आठ नंबर प्रश्न है, दूसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ है? दूसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ है? तो इसका प्रकाशन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ है, तो इसका answer बी करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यावन। ओके, चलिए आगे देख लेते हैं। आगे है उषा शीर्षक कविता के कवि है। उषा शीर्षक कविता के कवि है शमशेर बहादुर सिंह। ओके, तो इसका answer बी करेक्ट हो जाएगा, शमशेर बहादुर सिंह। चलिए आगे देख लेते हैं। दस नंबर प्रश्न है, सुकून की तलाश क्या है? सुकून की तलाश एक कृति है, वो क्या है जो शमशेर बहादुर सिंह की है? तो वो एक गजल है। ओके, वो एक क्या है? गजल है। सुकून की तलाश जो है एक गजल है, तो इसका answer सी करेक्ट हो जाएगा, सुकून की तलाश एक गजल है। ओके, चलिए आगे देख लेते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न है, रचना की दृष्टि से स्लेट शब्द का की प्रकृति बताएं। ओके, यानी आप लोग पढ़े होंगे जो हिंदी ग्रामर, तो जब हिंदी ग्रामर में आया होगा आप लोग का कि कैसा शब्द है, तत्सम या तद्भव या देशज या विदेशज, तो आपको देखिए आपको कि ये स्लेट आपको कैसा लग रहा है। ओके, कैसा वो वर्ड है, तत्सम है या तद्भव है या देशज है या विदेशज है, तो आप बोलिएगा कि ये तो एक इंग्लिश का वर्ड लग रहा है, तो इसलिए ये विदेशज हो जाएगा, यानी जो विदेशी बोलचाल में आता है उसी को विदेशज करते हैं। तो स्लेट क्या है बुआ?
एक इंग्लिश वर्ड है तो इसलिए इसका विदेशज आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर डी करेक्ट हो जाएगा, विदेशज। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बारह नंबर प्रश्न है, जादू टूटना मुहावरे का काव्यांश में अर्थ है। यानी जादू जो टूटना एक मुहावरा है, इसका आपकी कविता में क्या अर्थ है? तो देख लीजिए, इसका अर्थ है प्रभाव समाप्त हो जाना। क्या हो जाना? प्रभाव समाप्त हो जाना। यानी कोई भी अगर जादू है और जादू किसी का टूट गया तो उस पर से उसका प्रभाव खत्म हो गया। ओके, तो इसका आंसर सी करेक्ट हो जाएगा, प्रभाव समाप्त हो जाना। चलिए अगला प्रश्न है, शमशेर बहादुर सिंह ने सोवियत रूस की यात्रा कब की? शमशेर बहादुर सिंह ने सोवियत रूस की यात्रा कब की? तो उन्होंने 1978 में सोवियत रूस की यात्रा की। ओके, चलिए तो इसका आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, गौर शब्द का विलोम निम्नलिखित में से कौन सा शब्द होगा? मैंने गौर शब्द का अर्थ अपने भावार्थ वाले वीडियो में बताया कि गोरा, इसका क्या मतलब होता है? गोरा। ओके, तो गोरा का उल्टा क्या होगा? काला। तो काला किसको कहते हैं? तो श्याम को कहते हैं। ओके, श्याम मतलब होता है काला। देखे होंगे आप लोग स्कूल में, सरकारी स्कूल में पढ़े होंगे तो श्याम पट यानी काला एक प्लेट रहता है, एक स्लेट रहता है, उसी को श्याम पट कहते हैं। तो इसका आंसर डी करेक्ट हो जाएगा। ओके, श्याम, श्याम गौरा का हो जाएगा श्याम विलोम। चलिए आगे देख लेते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न है, शमशेर बहादुर सिंह की रचना किस सप्तक से आनी शुरू हुई? शमशेर बहादुर सिंह की जो रचना है किस सप्तक से आना शुरू हुई? तो वो दूसरा सप्तक से आना शुरू हुआ। ओके, तो इसका आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। इन्होंने दूसरा सप्तक से ही अपना कृतियाँ लिखना, रचना लिखना स्टार्ट किया था। ओके, चलिए आगे देख लीजिए। आगे है सोलह नंबर, शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया? शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया? तो उर्दू हिंदी का इन्होंने संपादन किया। ओके, तो इसका आंसर सी करेक्ट हो जाएगा, उर्दू हिंदी। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे है अगला प्रश्न है, कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? तो देख लीजिए कि काल तुझसे होर है मेरी, यही शमशेर बहादुर सिंह की रचना है, कृति है। ओके, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, काल तुझसे होर है मेरी। ठीक, चलिए आगे देख लेते हैं। अठारह नंबर प्रश्न है, शमशेर बहादुर सिंह का संबंध किस विश्वविद्यालय से रहा है? शमशेर बहादुर सिंह का संबंध किस विश्वविद्यालय से रहा है? तो उनका संबंध विक्रम विश्वविद्यालय से रहा है। ओके, विक्रम विश्वविद्यालय से रहा है, तो इसका आंसर ए करेक्ट हो जाएगा, विक्रम विश्वविद्यालय।
चलिए आगे देख लीजिए। आगे है कि देह शब्द का समानार्थी शब्द है। समानार्थी मतलब उसके समान। ओके, देह शब्द के समान। तो आप लोग जानते होंगे कि देह किसे कहा जाता है। गांव में हम लोग शरीर को देह कहते हैं। ओके, शरीर को देह कहते हैं। तो इसका answer ए करेक्ट हो जाएगा, शरीर। ओके, देह मतलब शरीर। चलिए आगे देख लीजिए। आगे है शमशेर बहादुर सिंह निम्नलिखित में से किस साहित्यकार के समकालीन थे? ओके, शमशेर बहादुर सिंह किस साहित्यकार के समकालीन थे? तो वो जो समकालीन थे वो नागार्जुन के समकालीन थे। ओके, यानी जब शमशेर बहादुर सिंह थे तो उस समय नागार्जुन भी थे। ओके, अगर आपको नागार्जुन न देकर अज्ञेय जी दे दे, ठीक है ना, अज्ञेय जी दे दे तो आप अज्ञेय जी में टिक आउट कीजिएगा। ओके, अगर नागार्जुन न दे तब ठीक, अगर नागार्जुन दे तो नागार्जुन है। समकालीन मतलब आपको समझ में आ गया कि इनके समय ये भी थे। ओके, चलिए आगे देख लेते हैं। इक्कीस नंबर प्रश्न है, शमशेर बहादुर सिंह को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? साहित्य अकादमी पुरस्कार शमशेर बहादुर सिंह को कब मिला? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में इनको, सॉरी उन्नीस सौ सतहत्तर में इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार मिला, उन्नीस सौ सतहत्तर में। ओके, तो इसका answer ए करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ सतहत्तर। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे है लेखक के भाई थे, लेखक के भाई थे यानी लेखक आपके हैं शमशेर बहादुर सिंह ना, शमशेर बहादुर सिंह। तो उनका, उनके भाई का नाम क्या है? तो उनके भाई का नाम है तेज बहादुर सिंह। ओके, क्या नाम है? तेज बहादुर सिंह। तो answer ए आपका करेक्ट हो जाएगा। शमशेर सिंह के, शमशेर बहादुर सिंह के भाई के नाम, भाई का नाम है तेज बहादुर सिंह। ओके, चलिए आगे तेईस नंबर प्रश्न देख लेते हैं। तेईस नंबर है, लेखक की माता जी का नाम था, लेखक के माता जी का नाम था, तो उनके माता जी का नाम था प्रभु देई, प्रभु देई, और उनके पत्नी का नाम था धर्मदेई। ओके, तो आपको यहाँ पर क्या है, माता का नाम पूछा है तो माता का नाम हो जाएगा प्रभु देई। तो answer ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए आगे है, शमशेर बहादुर सिंह के काव्य की भाषा है। शमशेर बहादुर सिंह की काव्य की भाषा कैसी है? तो उनकी काव्य की भाषा है खड़ी बोली। उनके काव्य का भाषा क्या है? खड़ी बोली। तो इसका answer ए करेक्ट हो जाएगा, खड़ी बोली। ओके, चलिए पच्चीस नंबर प्रश्न है, शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब और कहाँ हुआ था? शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो उनका जन्म तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह में देहरादून उत्तराखंड में हुआ था। ओके, देहरादून उत्तराखंड में तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह को हुआ था। ओके, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, लेखक को कबीर सम्मान कब दिया गया है, गया था? ओके, यानी लेखक जो शमशेर बहादुर सिंह है उनको कबीर सम्मान कब दिया गया था? तो इसका आंसर भी करेक्ट हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी। उन्नीस सौ नवासी में लेखक को कबीर सम्मान से पुरस्कृत किया गया था, तो इसका आंसर बी करेक्ट हो जाएगा, कबीर सम्मान उन्नीस सौ नवासी। ओके, तो आज भर के लिए इतना ही। और ये 26 क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए ताकि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। और आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर ले ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए तो telegram channel readable study point से जुड़ जाइए, एकदम फ्री में मुफ्त में आपको पीडीएफ मिलेगा। ओके, तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आज भर के लिए इतना ही। गुड बाय, जय हिंद।